मंदिर आज से खुलने पर बाड़ बाले स्रीकने इस मंदिर मैं स्रीमती साधना सिंग चोहान आईं विदीविदान से पूजन अर्चना की नोकर न्याओं को सोशल डिस्टेंस का परण कराते हुए भोजन कराया साधना सिंग चोहान मंदिर में तकरीबन दो घंटे तक रुक यादब महसभा के जिलाद्यक्ष रजनी स्यादब के नित्रत में समाज ने मुरारी बापू द्वारा स्रीक्रिष्न के खलाप असोबनी टिपनी करने पर निंदा की और एग्यापन शौपा किस संद्रम क्या पूंजाब है हम लोगों ने मुरारी लाल जो एक कथा बाचक है जो गुजराद पदेश में रहते हैं उन्होंने अपने मन से कुछ अनरगल बातें भगवान शिर्क्रिष्प भगवान बल्लाम जी और समाज ये हमारे बन्यों के बारे में बहुती अप्मानित जन्यक्त बात कही जिससे पूरे भारत नहीं पूरी दुनिया में लोग इससे दुखी हैं अपने आपको अप्मान अपने मैसे उसकर रहे हैं सनातन धर्म के एक इत्ते बड़े कथा बाचक के द्वारा इस प्रकार का ये करक्त माफी काविल नहीं है हम सरकार से मांग करते हैं कि ऐसे कथा बाचकों जो देश के बातावन को बिगाड़ें धार में भावनां को फेस्ट बहुचाएं हमारे इ में भी हम सरकार से मांग करेंगे ये तो हमारा पहला चर्ण है हम अपनी बात कह रहे हैं आगे चलके मद्वदेश के समाज बंदू सब बोपाल में बैठेंगे और इस प्रकार के देश का माहल बेगाड़ने वाले राश्ट लोग दिश्ट्री में आता है मेरी दिश्ट्री हमारे आदनियस ब्राद जी है हमारे जिलाद रजी जी है अपना नम बता है मैं रजी शियादव जिलाद ज्यादव महासावा विदिशा आज जैसा की मीडिया में और इलेक्ट्रोनिक माध्यम से जैसा पता चल रहा है मुरारी बापू द्वारा ये जो दुर्वचन बोले गए हैं जिनकों की हम सारवजनिक नहीं बोल सकते ऐसे जो खुद अपनी दुकान भगवान के माध्यम से चला रहे हैं और उन्होंने इस तरीके की भगवान सिरी कृष्ण बलराम जी को और उनके पूरे परिवार को कहा है हम इसकी घोर मिंदा करते हैं पूरी यादव महास सबस्कबा और समाज इसकी घुर्मनिन्दा करती हैं और सरकार से निवेदन करती हैं कि उन पे कड़ी से कड़ी कारवाई की जाए और उनको गिरव्थतार करके उन पे कानुनी मुकद्मे धायर किये जाए जिस से की आगे कोई ऐसा मुरारी बागवु फिर से ना पैदा हो जिससे की हिंदू और की भार्वनाओं को ठेस पहुंचे।